नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप diabetes का अपने घर पर कैसे इलाज कर सकते हैं। कुछ दिन पहले ही मैंने एक वीडियो बनाई थी कि आपको diabetes क्यों होती है, तो उसमें बहुत सारे मेरे भाइयों के क्वेश्चन आए कि आपने ये तो बता दिया कि हम diabetes से ऐसे बच सकते हैं, ऐसे हमें diabetes शुरू होती है, लेकिन जिन लोगों को diabetes है वो अपना इलाज कैसे करें। तो आज की इस वीडियो में मैं आपकी इन्हीं बातों का जवाब दूंगा। दोस्तों, diabetes एक ऐसा रोग है जिसके कारण आज की डेट में इंडिया में मरीज बढ़ते ही जा रहे हैं। अगर सरकार के आंकड़ों की बात करूं तो 10 करोड़ से अधिक लोगों को diabetes की बीमारी है और 2 से 3 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनको आने वाले सालों में हो जाएगी। इसलिए आपको अपनी diabetes को कंट्रोल में रखना चाहिए। अब बात आती है कि आप अपनी diabetes को कंट्रोल कैसे करें। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात यह है कि जिस भी व्यक्ति को diabetes है वो गेहूं को बंद कर दे, और अगर गेहूं के आटे की रोटी को बंद नहीं कर सकता तो उसकी मात्रा को कम कर दे, उसके साथ में उसमें मोटे अनाजों का प्रयोग कर ले। अगर वो मिक्स मोटे अनाज के साथ गेहूं को मिक्स करके रोटी बनाएंगे तो उनकी sugar यदि 300 रहती है ना, और वो कोई और नुस्खा भी नहीं लेते, तब भी उनकी sugar 150 पे आ जाएगी। इतना फर्क दिखेगा उनको गेहूं के साथ मोटे अनाज को मिक्स करने का। और आपने मिक्स क्या करना है, आप रागी मिक्स कर सकते हैं, चना मिक्स कर सकते हैं, बाजरा मिक्स कर सकते हैं, जौ मिक्स कर सकते हैं, यानी इनमें से कोई भी चीज़ आप मिक्स कर सकते हैं। दूसरी बात, आपने मीठी चीज़ों को बिल्कुल बंद कर देना चाहिए, क्योंकि diabetes में मीठा जहर के समान है, तो उसको तो आपको बंद करना ही चाहिए। और मैदे का आपने प्रयोग नहीं करना चाहिए, मैदे को बंद करना चाहिए। मैदे की जगह आपने मोटे अनाजों का प्रयोग करना चाहिए। यदि आप उनका प्रयोग करेंगे तो आपको अधिक फायदा होगा। और वैसे भी आपने जितने भी diabetes के मरीज देखे होंगे उनमें क्या आपने देखा होगा, उनके शरीर का वजन बहुत अधिक होगा, उनके पेट पे मोटापा होगा, उनके शरीर पे फैट होगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि diabetes में मास इंडेक्स कम हो जाता है और फैट इंडेक्स बढ़ जाता है। इसलिए आपने ऐसी चीज़ों का सेवन करना चाहिए जिनसे कि आपका मास इंडेक्स बढ़े, जिनमें प्रोटीन हो, और ऐसी चीज़ों का सेवन करना चाहिए जिनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम हो, क्योंकि उनसे आपकी sugar उतनी नहीं बढ़ेगी, परंतु आपके शरीर को सारे पोषक तत्व भी मिलेंगे। जैसे आप चने का सेवन कर सकते हैं, चने में प्रोटीन बेहद अधिक होता है जो आपके मास इंडेक्स को बढ़ाता है, फैट इंडेक्स को कम रखता है, इसलिए आपको चने का सेवन करना चाहिए। जब भी आपको दिन में भूख लगे, यानी ये diabetes वालों को अधिक भूख लगती है, तो वो थोड़े बहुत ही चनों का सेवन कर सकते हैं। वो भुने हुए चनों का सेवन कर सकते हैं या चने को भिगोकर रख सकते हैं, उनका सेवन कर सकते हैं। उनको इसका सेवन करना चाहिए। मैदे का सेवन बिल्कुल बंद करना चाहिए। मैदे से बनी चीज़ों का भी सेवन कम कर देना चाहिए। ये उनके लिए बहुत अधिक ज़रूरी है यदि वो diabetes को कंट्रोल में करना चाहते हैं। और दोस्तों, इससे आपकी diabetes तो कंट्रोल होगी ही होगी, और यदि आपको टाइप 2 diabetes है तो उसके रिवर्स होने के चांसेस भी रहते हैं यदि आप अपनी sugar लेवल को लंबे टाइम तक कंट्रोल में रख सके तो चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपकी टाइप 2 diabetes है वो रिवर्स हो जाएगी। टाइप 1 में इसका कोई भी फर्क दिखाई नहीं देता, ये प्योरली बात है। अब बात ये आती है कि यदि आपको diabetes है तब आपको खाना क्या-क्या चाहिए। दोस्तों, आयुर्वेद में diabetes को बोलते हैं मीठा, और मीठे का इलाज आयुर्वेद में बताया गया है कड़वा। यानी मीठे को दूर करने के लिए आप कड़वी चीजों को खाएंगे तो आपकी मीठे दूर होगा। Diabetes मीठी है, diabetes के जितनी भी दवाइयां आप देखेंगे सब कड़वी होती हैं। वो इसके जैसे नीम, करेला, जामुन, विजयसार, किसी भी चीज को आप देखेंगे वो कड़वी होती है। तो आपने कड़वी चीजों का सेवन करना है। अब आयुर्वेद में जो सबसे बेहतर इलाज बताया गया है diabetes का, सबसे पहले तो आपको सुबह खाली पेट मेथी पानी पीना चाहिए। आपने रात के समय एक चम्मच मेथी दाना एक गिलास पानी में भिगो कर रखना चाहिए और सुबह खाली पेट आपने उसको अच्छी तरह मिक्स करके उस पानी को पीना चाहिए और उन मेथी दाना को भी चबा चबा कर खाना चाहिए। आपका सबसे पहला काम ये हो गया। ये आपने हर रोज सुबह खाली पेट करना चाहिए। हो सके तो मेथी के साथ में आप आधे से एक चम्मच कलौंजी के बीजों का भी मिला दें और इन दोनों का सेवन करें। ये हो गया diabetes में आपका सबसे पहला काम। उसके बाद आपको जूस का सेवन करना चाहिए। टमाटर, खीरा, और टमाटर खीरे के साथ आप जामुन का प्रयोग कर सकते हैं या करेले का प्रयोग कर सकते हैं। इनका आपको जूस बनाकर हर रोज सेवन करना चाहिए। दोस्तों, ये diabetes को कंट्रोल करने की रामबाण दवा है। ये ना सिर्फ आपको diabetes से बचाएगी बल्कि इसके आपके शरीर पर जितने कॉम्प्लिकेशन होते हैं ना, Diabetes के कॉम्प्लिकेशन बहुत अधिक होते हैं, आप इस बात का ध्यान रखिए। और ये आज जूस आपको उन कॉम्प्लिकेशन से बचाता है, तो आपने इसका सेवन जरूर करना चाहिए। और हर रोज कम से कम आधे से पौना घंटा आपको अपने शरीर को देना चाहिए। व्यायाम करनी चाहिए, सैर करनी चाहिए। आधे से पौना घंटे का समय आपको अपने शरीर के लिए निकालना चाहिए। और यदि दोस्तों आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तो आधा पौना घंटा तो आपको चाहिए ही चाहिए। और ये सिर्फ diabetes वालों के लिए नहीं है, यदि आपको diabetes नहीं भी है ना, तब भी आपको आधे से पौना घंटा अपने शरीर के लिए निकालना चाहिए। अब इससे अगली चीज़ आती है कि आपने किस चीज़ का सेवन करना चाहिए। दोस्तों आयुर्वेद में सदाबहार के बारे में बहुत अधिक बताया गया है। सदाबहार हम इसको क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके ऊपर सदाबहार फूल खिलते हैं, हमेशा फूल खिले रहते हैं हर मौसम में, 12 के 12 महीने, इसलिए हम इसको सदाबहार बोलते हैं। आपने क्या करना है, सदाबहार के सात फूलों को लेकर या इसकी सात पत्तियों को लेकर चबाकर खाना है और ऊपर से हल्का गुनगुना पानी पीना है या हल्का नॉर्मल पानी भी पी सकते हैं। फूलों का सेवन भी कर सकते हैं, पत्तियों का सेवन भी कर सकते हैं। आप ये भी कर सकते हैं कि पत्तियों की चटनी बनाएं और उसका सेवन करें एक गिलास पानी में घोलकर, यानी कि जैसा आपको इजी लगे आपने पर सदाबहार के पत्तियों का सेवन जरूर करना चाहिए। ये पौधा तो आपको अपने घर पर गमले में या फिर गार्डन में, किचन गार्डन यदि आपके पास है तो वहाँ पर लगा लेना चाहिए। मैंने भी लगाया हुआ है, ये हर घर में होना ही होना चाहिए। इसके अलावा आप विजयसार, मार्केट में विजयसार के गिलास मिलते हैं। आपने विजयसार के गिलास में रात भर के लिए पानी भिगो कर रखना है और सुबह तक वो पानी पीला हो जाएगा। आपने उस पानी का भी सेवन करना है, वो भी diabetes के कारगर दवा है। आपकी diabetes को कंट्रोल में रखता है, इसके कॉम्प्लिकेशन से भी बचाता है। दोस्तों इसके साथ में आप मैदे का सेवन बंद करके दलिए का सेवन कर सकते हैं। गेहूं का ही एक रूप है दलिया, परंतु दलिया हमें फ़ायदा करता है, मैदा हमें नुकसान करता है। दलिया क्या करेगा, वो पचने में टाइम लेगा, यानी कि लंबे समय तक आपको भूख नहीं लगेगी, जिससे कि आपका sugar लेवल नहीं बढ़ेगा। इसलिए आपको दलिए का भी सेवन करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों बाजार से या किसी भी आयुर्वेदिक शॉप से पनीर डोडा मिल जाता है, या आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, मैं उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपने क्या करना है, पनीर डोडा भी diabetes के कारगर दवा है। आपने पनीर डोडे का एक चम्मच रात भर के लिए एक गिलास पानी में भिगो कर रखना है और सुबह आपने उस पानी को भी पीना है और उसको भी चबा चबा कर खा लेना है, यानी आप उसका सेवन भी कर सकते हैं। दोस्तों आप इनका सेवन कीजिए और फिर देखिए आपकी diabetes कंट्रोल में बनी रहेगी और आपको इस डायबिटीज़ के कारण कोई भी कॉम्प्लिकेशन का सामना नहीं करना पड़ेगा। परंतु सबसे पहले आपको अपनी लाइफस्टाइल को सुधारना चाहिए। हर रोज योग, व्यायाम और सैर जरूर करनी चाहिए, अच्छा खाना चाहिए। आपको रोटी का कम सेवन करना चाहिए, सब्जी की मात्रा को बढ़ाना चाहिए, यानी एक रोटी कम खाइए, सब्जी की मात्रा को बढ़ा दीजिए। इसके साथ में रोटी से पहले आप सलाद खाइए, क्योंकि यदि आप सलाद खाएंगे तो उससे क्या होगा, आपको भूख कम लगेगी, आप रोटी कम खाएंगे। सलाद का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, जिससे कि आपका sugar लेवल कम बढ़ता है। और जब sugar लेवल कम बढ़ेगा तो उसको कंट्रोल करने के लिए आपको मेहनत भी कम करनी पड़ेगी। तो आप इन चीज़ों का सेवन कीजिए और अपने sugar लेवल को हमेशा कंट्रोल में रखिए। और दोस्तों यकीन मानिए, यदि आपका sugar लेवल कंट्रोल में होगा ना तो आप एक स्वस्थ व्यक्ति जितना जीता है ना, आप उससे अधिक जिएंगे। यदि स्वस्थ व्यक्ति की उम्र 100 साल है तो यदि आप अपने sugar लेवल को कंट्रोल करेंगे तो आपकी उम्र 110 साल होगी, गारंटी है दोस्तों। तो इसलिए अपनी लाइफस्टाइल को मेंटेन कीजिए, अपनी sugar लेवल को हमेशा कंट्रोल में रखिए और ऐसे ही हमारी आने वाली वीडियो को भी देखते रहिए, अपना प्यार हमें देते रहिए। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही ज़बरदस्त टॉपिक के साथ। धन्यवाद।